बिहार विद्याले परिक्षा समिति सभी इंटर में नमांकन लेने वाले छात्रों और पार्ट वन में नमांकन लेने वाले छात्रों का नमांकन विवर्निका आविदन सुल्क वापस करेगा तो उसी से समधित यहां पर न्यूज है विद्यार विद्याले परिक्षा समिति न ईन्टर में आणीर में एडिनिसन लिया उनका शेशन था दोज्यर आठाराव भी स MI और इंटर चक्शा ऊगए उसके बाद दोजर आठाराव में जोभी 224 पाटवन में एडिमिसन लिये हैं उसके बाद के लिए आवस्यक सुचना कि आईए जनता है कि कितना रुपिया सुल्क वापस किया जाएगा यह पर देखए की एक अधद्वाटा सुचित किया जाता है कि कि 720 tekrar 20 2018 कख्षा 2227 किस इंटर कक्षा में ओ एफ एसस के माधियम से विद्याले महा विद्यालेयों में नमांकित विद्यार्थियों से बिहार विद्याले परिक्षा समिती पटना द्वाड़ा लिया गया विवर निका एबम आविदन सुल्क 200 रुपीय परती विद्यार्थी के दर से समंधित व कोटल पर अपने संस्थान का बैंक विवरन यथा खाता संख्यां बैंक का नाम इतियादी को आठ फरवरी 2019 तक अपलोड करने तथा उसकी इमेल के माधियम से संपुष्टी करने तो अनुरोद किया गया था ताकि समंदित सभी सिक्षन संस्थानों जहां विद्यार्थियों क संस्थान को अपना बैंक का अपडेट नहीं किया है इसलिए उस संस्थान के छात्रों का रासी नमांकन सुल्क नहीं भेजा गया है तो उसी समंदित यहां पर जो विहार विद्याले प्रिक्षा सिमिती ने एक और मुका दिया है संस्थान को अपना बैंक अकॉंट जो है अपडेट करने के लिए तो संस्थान जो है कि ओफस की यहां पर वेबसाइट देख रहे हैं जाएंगे लोगिन करेंगे उसके बाद कोलेज इनफोर्मेशन पर किलिक करेंगे मेनेज बैंक पर किलिक करेंगे बैंक विबरान अपल आप नहीं कराने की स्थिति में जो है कि भुक्तन में विलम की गई सारी जवाब देए समंदित विद्याले महां विद्याले की होगे तो विद्याले परिक्षा समिती से समदित जानकारी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को दबा दे वीडियो देखने के लिए धनियवाद